हापड के कोतवाली पिलखुआं शेत्र के नाशनल हाइवे 9 परसित रामा इंडस्ट्रीज धागा फैक्ट्री में भी शनाग लग गई आग इतनी भयांकर थी कि कुछी देर में पूरी फैक्ट्री इसकी चपेट में आ गई और देखते ही देखते 50 लाख रुपए से जादा का नुकसान हो गया महीं आग की सूचना से इलाके में हड़कम मच गया मौके पर पहुँची दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाने का प्रयास किया लेकिन तब तक फैक्ट्री पूरी तरह जल कर खाक हो गई बताय जा रहा है कि फैक्ट्री में केमिकल और कपड़े में प्रयोग किये जाने वाला मौम रखा हुआ था जिस कारण आग ने रौदर रूप धारण कर जम कर तबाही मचाई आग लगी थी जो फिलाल कंट्रॉल है और इसमें फैक्ट्री अरेज्मेंट नहीं है कि फिलाल कुछी इसलिए जल्दी हम लोग आगे को लगवा से और यहां से आपर से आग कुछ चुपी है कई घंटों की मेहनत के बाद भी शनाक पर काबू पा लिया गया लेकिन जाक के कारण फैक्ट्री को लाखो का नुकसान उठाना पड़ा है हापोर से नदीम एहमत के रिपोर्ट पंजाग केसरे टीवी कर दो